आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ लेखक मधुकर उपाध्या जी है और इस पूरी पुस्तक में लेखक ने भगवान राम की बच्पन से लेकर उनकी वनवास और सीता हरन और उनका वापिस में राज्या विशिकुना यह सब उन्होंने हमें बताया हुआ है अभी तक हमने इसका पहला भाग पढ़ लिया है जैसे कि हमारा शीरशक है लंका में हनुमान तो इसमें जब हनुमान जी लंका में सीता माता को खोशने के ले गए थे तो इस भाग में इस बारे में लेखक ने बताया है तो चली अब हम इसका दूसरा भाग पढ़ते हैं लेकक लेक रहे हैं कि एक एक करके उन्होंने राक्षे सोके सारे घर चान मारे पसू शालाएं भी देख ली तो हमने अपने इसके पहले भाग में पढ़ा था कि जो हन्मान जी हैं वह लंका गए हुए थे अब चुकी जब राम सुग्रीव के पास गए हुए थे अपने साउन से सहायता मांगने तो उन्होंने अपनी पूरी वानर सेना को सीता के कोश में लगा दिया था तो जब वानर सेना डिस्टक्षन जैसा में जा रही थी तो उन्होंने वहाँ पर एक बहुत बड़ा समुंदर मिला अब समुंदर को कोई भी पार नहीं कर सकता था क्योंकि वो समुंदर बहुत अदिक गहरा था इसलिए जो उस दल के जो बुद्धिमान व्यक्ति थे जिनका नाम तज्याम मन्त उन्होंने कहा कि हनुमान जी को उनकी सकतियों से परिचत करवाते हुए कहा कि तुम ही तुमारे पास बहुत सारी शक्तिया है और तुम पवन पुत्र हो इसलिए तुम इस परवत को और इस सागर को पार कर लोगे समुंदर को पार कर लोगे तो उनके कहने पर हनमान जी ओड़ते हुए समुंदर को पार किया और वो परवतों को पार करते हुए वो लंका में पहुँच गए और जब वो लंका में पहुँची तो उन्होंने लंका में हर जगए रानी सीता की खोश शुरू कर दी और जब लंका के महल में गए तो उन्होंने देखा कि लंका का महल बहुत अधर की स़जित और भव्य था और जब रामड के कक्चे में गए तो वहाँ उन्य सीता नहीं मिली वहाँ उन्य सिर्फ रामड की पतनी मंदूदर ही मिली थी और जब वह अंतयपोर से निकल कर उन्होंने एक एक करके राक्चिसों के सारे घर चान मारे अब चुकी वो लंका थी तो लंका में सिर्फ राक्चिस गण ही निवास करते थे तो अब रहनुमान जी ने सीता मया के खोज में एक एक करके सारे राक्चिसों के घर चान मारे और जितनी भी पश्रुच शालायमूँ थी वह भी देख ली सीता का कहीं पताना था। शीता की लंका में होने की सूषिणा पर उन्ने संदे नहीं था। अब जो जटायू का जो भाई था संतापी उसने बताया था कि सीता लंका में हैं। इसलिए अब हन्मान जी को शीता किस लंका में होने पर उन्हें कोई संदेशक नहीं था पर वैं दुखी हो गए थे क्योंकि वैं बहुत देर से सीता को खोज रहे थे अब पर वैं दुखी हो गए और सोचने लगे रामड ने अवश्ची ही सीता को कहीं चिपा दिया है किसी गुप्त इस्थान पर मैं उन्हें धूर निकालूँगा उनसे मिले बिना नहीं लोटूँगा उन्होंने तै किया और अब हन्मान जी ने तै कि रामड ने अवश्ची सीता को कहीं चिपा दिया है किसी गुप्त इस्थान पर मतलब किसी चुपे हुए स्थान पर और मैं आ प्रतिग्या ली थी कि वह सीता को राम क्या गूटी अवश्य देंगे उन्होंने तैय कर लिया था कि वह उनसे मिले बिना बापिस नहीं लोटेंगे अन्ताइपुर के बाहर हनुमान ने रामड का रत देखा शुवायने रत रतनों से सजा हुआ था वे चके तरह गए और अशोग को अशरे चकित हो गये तबी उनका ध्यान अंताहपुर से लगी वाटिका की ओर गया तो हम सभी जानते हैं कि रामड ने राने शीता को अशुक वाटिका में रखा उ था जब रह भनमान जी रामड के रत को दे utmost को देख रहे थे तो उनका ध्यान गया कि अंतापुर में लगी वाटिका ओके ओर जहां पर अशोक के उची उची व्रक्ष थे अब वहाँ अशोक की बहुत सारे व्रक्ष थे इसलिए उसस्थान का नाम अशोक वाटिका रखा गया था आकाश छूने को आतुर यह जो अशोक के जो बड़े बड़े व्रक्ष उनको देखकर ऐसे लग रहाता जैसे वह आसमान को छूलेंगे यही अशोक वाटिका थी जहां पर सीता मया थी तो दीवार लांकर वे अब वहाँ पर पहुंचे लंका में यही एक स्थान बचा था जो उन्होंने नहीं देखा था तो अभी तक जो हन्मान जी जो लंका में सीता मया के खोज में गए थे तो उन्होंने पूरी लंका को में सीता को खोज लिया था लेकर वो उन्होंने नहीं मिली थी सिर्फ अशोक वाटिका ही बची थी तो अब वह दिवार लांकर अब वहाँ गए तो लंका में उन्होंने बस यही एक स्थान बचा था जो उन्हों पेड घना था, वे उसके पत्तों में छिप गए, उन्हें वहाँ से सब कुस दिखता था, लेकिन उने कोई नहीं देख सकता था, तो लेखक ने बताया है कि जब हनुमान जी जब सीता को खोजने के लिए लंका में गए हुए थे तो उन्होंने पूरे लंका का कोना कोना चान लिया था लेकिन उन्हा सीता कहीं भी नहीं मिली थी और जब अंत मेवाय अशोक वार्टिका के तरफ गए तो उन्होंने मनी मन सो और वो पूरी लंगा को देख सकते थे अब रात हो गई थी अचानक वार्टिका के एक कौने से उन्हें अट्ठास सुनाई पड़ा अट्ठास का मतलब होता है मजाक उपास तो जब रात हो गई तो उन्हें अचानक वार्टिका के कौने से उन्हें एक अट्ठास सुनाई दि तो ही राक्चेसियां देखी अब हनुआन जी वहीं देखने लगे तो एक राक्चे मतलब एक पेड़ के नीचे राक्चेसियों का एक जुंड एक समूह था वे किसी बात पर ठाहा के लगा रही थी ठाहा के लगा रही थी मतलब जो राक्चेसियां वहां पर उपास से थी जि ध्यान से देखा तो राक्ष्यसियों के बीच एक इस्तरी बैठी हुई है तो अब हनवान को लगा कि जो एक अवश्य है सीता पर आस रही। और कमजोर हो गई थी और शोक में डूबी होई थी तो जो रहनुमान थे उन्हें मनी मन सोचा कि यही मा शीता है उन्होंने मन में सोचा अब उन्हें कोई संदे नहीं था और जब वहाँ पर एक स्त्री को उन्होंने देखा तो उस इस्त्री की काया को देखकर जो हनुमान ने सोचा कि अवश्य ही है माता सीता है अब उन्हें किसी भी प्रकर का कोई शंदेशक नहीं था अब जो राक्चसियां थी वह वहीं थी हट नहीं रही थी हनुमान उताबले थे पर नीचे उतरने में डर था सुयम उनके लिए और साथी सा सीता के लिए भी उन्होंने रावड को आते हुए देखा अब जब हनुमान जी ने देखा कि वहाँ पर सीता माता थी और सारे राक्चसियां भी वहीं उनके आसपास उनके शुरक्चा के लिए रखी गई थी और जो आराक्चेसिया थी वह हट नहीं रही थी लेकिन हनुमान अब सीता मा सीता से मिले किल उतावले हो रहे थी क्योंकि उनको राम की दी हुए अंगुठी उन्हें देना था लेकिन अगर वह नीचे उतर थे तो उनके लिए खत्रा था और क्राम हनुमान जी के लिए भी उन्राक्चेसियों से खत्रा था और माता सीता के लिए भी उन्राक्चेसियों से बहुत जादा खत्रा था कि तब ही उन्होंने देखा कि जो लंगा के जो राजा है रावड वो सीता की तरफ आ रहे है अपने राजची ठाट बाट के साथ अब चुकि वह एक राजा थे तो वह अपने राजची ठाट बाट के साथ सीता के तरफ आ रहे थे अपने पूरी दासियों के सहिद हनुमान सीता से भेट किये बिना लोटना नहीं चाहते थी और जो हनुमान थे अब वह सीता से भेट मतलब भेट मतलब मुलाकात किये बिना बापिस राम के पास लोटना नहीं चाहते थी ऐसे लोटा तो राम को क्या बताऊंगा और जो हनमान जी थी वह मनी मन सोचे अगर मैं ऐसे ही लोट गया तो मैं राम को क्या जवाब दूँगा और उन्हें क्या बताऊँगा कि मैं मासीता के दर्शिन भी नहीं किया और मैं वापस लोट आया अब उन्हें नीचे उतरने का अफशर नहीं मिल रहा था वे डाल से चिपक गए सास रूप कर रामड के लोटने की प्रतीक्छा में अब जब उन्होंने वहाँ पर रामड को आते हुए देखा चूकि उन्हें माज सीता से मिलना था उनके दर्शिन करनी थे और उनको राम की गूठी देनी थी इसलिए वह उनका मन बार-बार घो रहा था कि वह जाके सीता से मिलने लेगिन वहाँ पर चारो तरफ राक्षिसियों का कड़ा पहरा था इसलिए वह देविशीता से नहीं मिल पाए और इतने में ही उन्हों ने देखा कि अब रामड आ उनके तरफ आ रह होने का अपने राज से ठाट बाट का और अपने धंदौलत एशो आराम का माता सीता को लालस दिया उन्हें बहलाया और फुसलाया अब जो कि रानी जो सीता है तो हम सभी जानते हैं कि वह तो एक पती प्रता इस्तरी है तो वह अपने अपने पत से नहीं देगी और रामड अपने तरह तरह से उनको प्रभावित करने की कोशिश की लेकिन वह अपने अपने पती वरता मारग से नहीं देगी अब वह डर से कांप रही थी पर उन्होंने रामड की एक ना सुनी तुरषकार किया और जो सीथा थी वह रावड की डर से काप रही थी लेकर उन्होंने रावड की एक बात नहीं सुनी और उसका तरसकार किया और उसका अपमान किया रामड ने कहा कि तुम्हें डरनी की आवश्यक्ता नहीं है सुमखी, मैं तुम्हें इसपर्ष नहीं करूँगा, जब तक तुम स्वयम ऐसा नहीं चाहोगी, तो जो रामड है बहुत सीता की बहुत अधिक इज़त करते थे, तो उन्होंने उनको इज़त देते हुए कहा कि त तुम्हें डरनी की आवश्यक्ता नहीं है सुमखी, मैं तुम्हें इसपर्ष नहीं करूँगा, जब तक स्वयम ऐसा नहीं चाहोगी, मैं तो तुम्हें अपनी रामड की बात नहीं मानती हैं, और उनका तरह तरह से तरशकार करती हैं, लेकिन वो उनके डर भी रही थी, तुम्हें तुम्हें डरनी की आवश्यक्ता नहीं है सुमखी, मैं तुम्हें इसपर्ष नहीं करूँगा, जब तक स्वयम ऐसा नहीं चाहोगी, मैं तुम्हें अपनी रानी बनाना चाहता हूँ, इसलिए तुम मेरी बात मानो, और मेरे साथ मेरे राज्य में चरूँ वहा तुम्हारे पास आप केवल दो ही महीने बच्छे हैं तुम या तो मेरी रानी बनने के लिए तयार हो जाओ या आप मृत्य लोग जाने के लिए तयार हो जाओ तो तरह तरह से रामण सीता को धमकी देता है अब रानी सीता कहती है कि ऐसा कभी नहीं होगा दुस्ट राम के सामने तुम्हारा अस्तित्व ही क्या है अब जो रानी सीता है वह रामड को लड़कारते हुए कहती है कि ऐसा कभी नहीं होगा दुस्ट अगर मेरे पती राम के सामने तुम्हारा अस्तित्व ही क्या है मुझे राम के पास पहुचा दो वे तुम्हें च्छमा कर देंगे तुमने ऐसा नहीं किया तो शर्विनाश निस्जित है तुमने अपरात किया है तुम्हें कोह ही neighbors नहीं बचा सकता तुम्हारांत निकट है अब रानी सीता रामण को उत्तर देते हुए कहती है कि जो ऐसा तुम चाहते हो वैसा कभी नहीं होगा तो राम के सामने तुम्हारा कोई अस्तित्म नहीं है और तुम मुझे अगर राम के पास पहुचा दोगे तो वे तुम्हें छमा कर देंगे और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो तुम्हारी लंका का और तुम्हारा सरविनाश निश्चित है तुमने बहुत बढ़ा परात किया है और तुम्हें इस अपरास से सजा से कोई भी नहीं बचा सकता है ये मूर्ख राक्षे तुम्हारा अंतर निकट है अब जल्दी तुम रत्यू लोक में जाने वाले हो अ इसलिए वह सिर्फ अपनी पती का ही नाम लेती रही और अब रामड करोध में पैर पटकता हुआ चला गया अब रात गाड़ी होती जा रही थी रामड के जाने पर राक्षे सियों ने सीता को घेर लिया उन्हें डराने धमकाने लगी और अब जब रामड सीता की बाते सु अब रामड का प्रस्ताव आश्विकार कर रही हो यह रामड की नगरी है तुम्हारा राम यहां कभी नहीं पहुंच सकता तुम्हें कोई नहीं बचा सकता अब जो राक्षे सियां थी तो वो तो राम को जानती ही नहीं थी भैत उनके शौरे उनके पराक्रम को नहीं जानत तो वह सीता से कहती है कि तुम मूर्ख हो कि तुमने रामड का प्रस्ताव आश्विकार कर दिया मतलब तुमने रामड का विवाद का प्रस्ताव ठुकरा दिया है यह तो रामड की ही नगरी है और तुम्हारा राम यहां पर कभी नहीं पहुंच सकता और तुम्हें कोई भी बचा सकतिया और सब कुस नस्ट हो गया है यह सपना अच्छा नहीं है कहीं यह शीटा के दुख से जड़ा तो नहीं है शीटा की हिचकियां बंद गई वह बिलाप करने लगी अब जो राने शीटा है वह त्रजटा राक्चिसी के बाद सुनकर वह कहती है कि मैंने एक सपना देखा है, कि पूरी लंका तो समुधर में डूब गई है, और सभी सब का विनाश हो गया, और सब कुछ नस्ट हो गया है, और यह सपना अच्चा नहीं है, कहीं यह सपना सीता के दुख से तो जुड़ा नहीं है, और और उसकी बात थे सुनका सीता की ऐचिकियां बंध गई, वह विलाप करने लगी विराप करने का मतलाब है, वह रोने लगी अब जो तुरिजटा नाम की जो राक्चिसिय वह कहती है कहीं जो सीता के साथ जो हमारे जो रावट ने और हमारे लंका नगरी में जो भी गलत किया है तो कहीं इसका परिणहां बहुत ही बुरा होगा और इससे हमारे पूरे लंका का सरविनाश हो जाएगा अब जो सारी राक्चिसियां थी वह एक एकर सारी चली गई अब सीता असुग वाटिका में अकेली थी यह अच्छा अफसर था अब जो हनुमान जी थे वह बहुत देर से अभी पेड़ पर चड़ी हुए यह सारी घटनाय सारा ब्राक्रम देख रहे थी और उन्हें देखा यह किस तरह से जो सीता थी वह रामड को ललगारती है और अपने पती को ही साथ देती है तो जब उन्होंने देखा कि एक एकर के सारी राक्चिसियां चली गई अब सीता अगसो वाटिका में अकेली थी और यह अच्छा अफसर था पर हनुमान पेड से नहीं उतरे कहीं सीता मुझे भी राक्चिस ना समझ ले माया भी चाल मान ले उन्होंने सोचा तो हनुमान ने मने मन सोचा कि कहीं माता सीता मुझे भी राक्चिस ना समझ ले और कहीं यह राक्चिस वा कि माया ना समझ ले कि किसी राक्चिस ने अपना वेज बदल के मुझे कि मैं कोई राक्चिस हूँ और अपना वेज बदल के उनके पास आया हूँ कहीं माता सीता मुझे पर विश्वास ही ना करे अब जो हनुमान थे उनकी मन में इस तरह की तरह के सवाल आते रहे पीड पर बैठे बैठे उन्होंने राम कथा प्रारंब की और राम का गुडगान रामड की लंका में राम चट्चे सुनकर सीता चौकी उन्होंने उपर देखा जिधर से आवाज आ रही तो पूछा कि कौन हो तुम अब जब राम ने सूचा कि कहीं ऐसा ना हो कि जो सीता मा है वहें मेरी बात पर भरोसा आई ना करे इसलिए उन्होंने एक युक्ती सूजी और वहें अपने पीड़ पर बैठे बैठी उन्होंने राम कथा का प्रारंब किया और उन्होंने अपनी पूरी कथा में भगवान राम के गुड़ों का गुडगान किया है अब जब सीता ने सुना कि रावड की लंका में कोई राम के गुडगान के बारे में बात कर रहा है तो सीता अब चौग गई उन्होंने ऊपर देखा जहां से आवाज आ रही थी और उन्होंने ऊपर देखते हुए पूछा कि तुम कौन हो तुम तो हनुमान नीचे उतर आये उन्होंने शीता को प्रणाम किया और राम की अंगूठी उन्हें दी अब जो हनुमान थे वह इस शीता के बात को सुनकर पेड से नीचे उतराय और उन्होंने सीता मा को प्रणाम किया और उन्होंने राम की दिव Northern अंगुठी दे दी सीता को प्रणाम किया और राम की अंगूठी दे दी और उनसे कहा कि हे माता मैं स्री राम का दाश हूं किस किंधा के वानर राज सुग्रीव का अनूचर उन्होंने मुझे यहां भेजा है आपका समाचार लेने और अब जो हनुमान है वह सीता माता को अपना परिचार देते ह कि मैं स्री राम का दाश हूं किस किंधा के वानर राज सुग्रीव का गुप्तचर और अनूचर हूं उन्होंने मुझे यहां पर भेजा है आपका समाचार लेने अब हनुमान को लेकर शीता के मन में अब भी शंका थी उन्होंने परवत पर फेक आभुशनों की याद दिल क्या अब जो छूमसीता थी वह अभी पर सोच रही थी कि यह जरूरी राक्छसों की कोई चाल है और यह हनुमाण जो भी यह वह भी राक्छसी है वह उनकी बात पर विश्वास नहीं कर रही थी लेकिन हनुमान ने जब उन्हें बताया कि आप जब लंका की ओर आ रही थी जो आपने भगवान राम के लिए अपने कुछ आभूशन फेके थे, तो हम लोगों ने वो आभूशन उठा कर भगवान को राम को दे दिये थे, तो जैसे उन्होंने परवत पर फेक के आभूशनों की याद दिलाई, तो अब सीता का जो भी संदे था, उनके मन में जो भी ब पूचा, उनका कुछल मंगल पूचा कि राम कैसे हैं और भी कई प्रशनी किये, हनुमान उनने कंदे पर बैठा कर राम के पास ले जाना चाहते थे, सीता ने यह प्रस्ताव आश्विकार कर दिया, अब जब राम की जो हनुमान थे, उनके एक्छा थी, कि वह अपने कंदे पर बिठालकर सीता को अपने साथ बापिस राम के पास ले जाएं, लेकिन जो माता सीता थी, उन्होंने यह प्रस्ताव आश्विकार कर दिया, उन्होंने कहा कि यह उचित नहीं होगा, पुत्र पकड़े गए, तो मेरा संदेश भी राम तक नहीं पहुँचेगा, अब जो हनुमान से उनके साथ जाने के लिए मना कर दिया, तो हनुमान ने सीता से विदाली, और वह पूरी सूचन ततकाल राम तक पहुँचाना चाहते थे, और चलते समझ सीता ने अपने एक आपुशन उन्हें दे दिया, उनकी आँखे नम थी, हनुमान ने कहा, निराश ना हु हनुमाते स्री राम दो महां में यहां आवश्च्रे पहुच जाएंगे, और जब सीता ने हनुमान को साथ चलने से अश्विकार कर दिया, तो हनुमान ने सीता से विधाली, और वह यह सारी बातें तुरंत ही राम तक पहुचाना चाहते थे, और जब वह जा रहे तो सीता अपना एक आभूशन अपना एक गहना उन्हें दे दिया और सीता की आखे अब राम की व्योग में नम थी तो हनुमान ने उन्हें कहा कि निराश नहों माते स्री राम दो महा में आवश्य ही यहां पहुंच जाएंगे तो लेखक ने अमें इस पार्ट में बताया है कि किस तर वहां पर रावड आता है और वह तरह तरह के प्रलूभन देता है शीता को तरह तरह से लालत देता है फिर भी जो माता शीता है वह अपने पतिवर्ता ब्रत पर अडिग रहती है तो हमने देखा है कि कि किस तरह से जो रावड उनको तरह तरह से प्रभावित करता है लेकिन जो सीता है वह अपनी बात पर अड़िग रहती है और रावण को बहाँ पर ललकार कर मासे भगा देती है अब जो वाकिए जितनी भी राक्षिसिया होती है वो सीता से कहती है कि तुम मूर्ख हो तो मैं तो लंका के रानी बनने का आफसर मिल रहा है लेकिन जो वहाँ पर एक जिसका नाम तरिजटा है और वह सीता को अपनी पुत्र ही मानती है तो वह कहती है कि मुझे लग रहा है कि अब हमारी लंका का बिनाश निप्ट की होने वाला है और जब सारी राक्षिसयां चले जाती है तो हनुमान जी अब सीता से मिलते हैं और उन्हें राम का संदेश देते हैं और रानी सीता भी अब अपना एक संदेश राम तक पहुँचाती है और जब हनुआन उनसे बिदा लेते हैं तो उनसे सीता से कहते हैं कि निराश ना हुमाते स्री राम दो महमें यहां आवश्य ही पहुत जाएंगे अब हमारे इस पार्ट का अगला भाग हम अपने अगले वीडियो में देखेंगे धन्यवाद